हेलो गाइस, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम economics easy hai. मैं हूं आपका अपना शिवम और आज हमारी क्लास नंबर 20 जिसमें हम पढ़ने वाले हैं कि Nominal GDP क्या होता है और Real GDP क्या होता है। दोस्तों ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे हमने अपनी पिछली क्लास में पढ़ा था रियल National income और नॉमिनल National income. ठीक है, पहली बात जीडीपी का मतलब क्या होता है ये समझ लो। जीडीपी का मतलब होता है कि एक साल के अंदर हमने कितने यूनिट ऑफ गुड्स प्रोड्यूस किए हैं। ठीक है, final value of goods and produce किए हैं एक साल के अंदर, उसको बोलते हैं जीडीपी। ठीक है, अगर हम जीडीपी को करंट प्राइस से निकालते हैं तो उसको बोलते हैं Nominal GDP. क्या बोलते हैं? Nominal GDP. एक साल के अंदर हमने कितने यूनिट बनाए हैं और उसको हम करंट प्राइस से मल्टीप्लाई कर दे तो निकल के आता है जीडीपी एट करंट प्राइस, जिसका दूसरा नाम क्या होता है? Nominal GDP, right. अगर मैं आपसे एक एग्जांपल देकर पूछूं, मैंने एग्जांपल के तौर पे बोला कि हमने 1 लाख यूनिट बनाए हैं और 1 लाख यूनिट का जो करंट प्राइस है मार्केट के अंदर वो 10 रुपए है, तो हमारा real GDP sorry nominal GDP कितना रहेगा? 10 लाख रुपीज आ रहेगा, राइट। ये हमारा डेटा मान लो 2020 का है। इसके बाद हम बात करते हैं अपने पास Real GDP, Real GDP या फिर जीडीपी एट कांस्टेंट प्राइस जिसे बोलते हैं। तो ध्यान से सुनना, ये क्या होता है? ये होता है कि हम किसी एक साल को बेस ईयर ले लेते हैं, उसकी कीमत को हम बेस ईयर ले लेते हैं और उस कीमत को हम हर साल के आउटपुट से मल्टीप्लाई करा देते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे हमने क्या किया, 1 लाख यूनिट बनाए, फॉर एन एग्जांपल हमने 1 लाख यूनिट बनाए, लेकिन हमने बेस ईयर लिया 2018 को। 2018 में प्राइस थी 5 रुपए, तो हमारा जीडीपी आ जाएगा इससे 5 लाख रुपीज। कितना रहेगा? 5 लाख रुपीज। ये कौन से ईयर को बेस माना? 2018 को बेस माना, तो इसको बोलते हैं Real GDP या जीडीपी एट कांस्टेंट प्राइस। एक साल के अंदर हमने जो भी यूनिट्स बनाए हैं उसको हम बेस ईयर की प्राइस से क्या करते हैं? मल्टीप्लाई, तो क्या आ जाता है? Real GDP या कांस्टेंट जीडीपी, राइट। अब बात उठती है कि जो हमने अभी दो जीडीपी यहाँ पढ़ी, एक तो Nominal GDP पढ़ा और एक Real GDP पढ़ा, which one is better for us या our nation, हमारे नेशन के लिए कौन सा दोनों में से बेटर है? तो बेटर सच बताऊं तो Real GDP है, क्योंकि इसमें हम बेस ईयर को हमेशा बेस मानते हैं। हो सकता है इस साल इन्फ्लेशन इतनी ज्यादा हो जिससे प्राइस की कीमतें बढ़ गई हो, वस्तु की कीमतें बढ़ गई हो, तो ये प्राइस 20 रुपए हो गया हो, तो हमें लगेगा तो ओवरऑल जीडीपी बढ़ गया है, लेकिन उस बढ़ने के पीछे रीजन क्या है? गुड्स की कीमत का बढ़ना, जो कि एक सही तरीका नहीं है। गुड्स की कीमत हमेशा कॉन्स्टेंट होनी चाहिए, बल्कि बढ़ना क्या चाहिए? आउटपुट बढ़ना चाहिए। आउटपुट बढ़ेगा तो मानेंगे जीडीपी रियलिटी में बढ़ा है। इसीलिए हम Real GDP इसको बोलते हैं और यही हमारे लिए ज्यादा फायदेमंद होता है। तो यहाँ लिखा है which one is better, nominal और रियल। तो हमने बोला कि वैसे तो रियल बेटर है, लेकिन कैसे बेटर है वो भी सुनो। Real GDP help determine the effect of increase production. ध्यान देना यहाँ वर्ड लिखा हुआ है increase production of goods and services affected by change in physical output only. क्या मतलब है इसका? हमने बेस ईयर लिया मान लो 2008 को, 2008 में जो कीमतों के रेट थे वो थे 5 रुपए। हम बात कर रहे हैं 2020 की, हम बात कर रहे हैं 2021 की। 2021-20 में हमने यूनिट बनाए 1 लाख और यहाँ यूनिट बनाए 1.5 लाख, ठीक है, और प्राइस बेस ईयर का कितना है 5 रुपए। तो मुझे बताओ 2020 में हमारा जीडीपी कितना रहेगा? 2020 में हमारा जीडीपी आएगा 5 लाख रुपए, लेकिन 2021 में हमारा जीडीपी कितना आएगा? 7.5 लाख रुपए। ओवरऑल देखें तो जीडीपी सबसे अच्छा किसका है? 2021 का। लेकिन 2021 में आप देखो प्राइस सेम है, प्राइस सेम है, सिर्फ क्या बढ़ा? आउटपुट बढ़ा। रियल तो यही हुआ ना कि आउटपुट बढ़ने की वजह से हमारा जीडीपी बढ़ा। This is the real best indicator for us, best indicator जो हमें ये बताता है कि प्राइस की वजह से हमारा जीडीपी नहीं बढ़ा, बल्कि आउटपुट, हमने प्रोडक्शन इस बार खूब अच्छे से किया है, खूब अच्छे से रिसोर्सेज का यूज किया है, जिसकी वजह से हमारा जो आउटपुट है वो बढ़ गया है। This is called real GDP और यही हमारे लिए इकोनॉमी के अंदर बेटर होता है। बात करते हैं Nominal GDP की। Nominal GDP इंक्रीज होता है without any increase in physical output. देखो यहां पर क्या बोला था, Real GDP बढ़ता है प्रोडक्शन के बढ़ने पर। देखो Real GDP हमारा बढ़ा, कब बढ़ा? जब हमारा प्रोडक्शन यूनिट बढ़ गया, प्राइस के बढ़ने पर तो नहीं बढ़ा। लेकिन Nominal GDP बढ़ जाता है प्राइस के बढ़ने पर, Nominal GDP बढ़ जाता है प्राइस के बढ़ने पर, जबकि हमारा आउटपुट में कोई चेंज नहीं है। मैं आपको एग्जांपल देकर दिखाता हूं। मैंने कहा 2020 के अंदर हमने 1 लाख यूनिट बनाए 10 रुपए के हिसाब से, करंट प्राइस है 10 रुपए, तो हमारा जीडीपी कितना आया? 10 लाख रुपीस आया, ठीक है। फिर हमने 2021 के अंदर प्रोडक्शन किया, 2021 के अंदर भी हमने 1 लाख यूनिट बनाए, लेकिन महंगाई की वजह से गुड्स की कीमतें बढ़ गई, 12 रुपए हुई, तो अब हमारा जीडीपी कितना आ गया? 12 लाख रुपए। लोग सोच रहे हैं जीडीपी बढ़ गया, जीडीपी बढ़ गया, बहुत अच्छी बात है। दोस्तों हाँ, नो डाउट अच्छी बात है, लेकिन इतनी भी अच्छी बात नहीं है जितना आप सोच रहे हो, क्योंकि देखो जीडीपी बढ़ा हुआ तो हमें लग रहा है, लेकिन जीडीपी आउटपुट क्या हमारा प्रोडक्शन बढ़ा? नहीं, सिर्फ क्या बढ़ा? प्राइस के बढ़ने की वजह से हमारा जीडीपी बढ़ गया, आउटपुट तो नहीं बढ़ा ना। इसीलिए लिखा हुआ है कि Nominal GDP तब बढ़ता है जब प्राइस में चेंज आता है, वरना आउटपुट में तो कोई चेंज आता ही नहीं है। बोलो बात समझ आई है? इसीलिए इकोनॉमी के लिए Real GDP ज्यादा बेस्ट माना जाता है, Real GDP ज्यादा बेस्ट माना जाता है। तो कंक्लूजन देखो, real GDP is better than the nominal GDP, real GDP is better than the nominal GDP, क्योंकि ये ट्रू पिक्चर रिफ्लेक्ट करता है इकोनॉमी में कितने लेवल की ग्रोथ हुई है और कितने लेवल की ग्रोथ नहीं हुई है, इसलिए ठीक है। अब एक कंसेप्ट आता है जीडीपी डिफ्लेटर का। जीडीपी डिफ्लेटर का जो कंसेप्ट है वो हमें क्या बताता है? वो हमें ये बताता है कि अगर हमें कभी भी जीडीपी डिफ्लेटर निकालना हो तो फॉर्मूला होता है Nominal GDP अपॉन में Real GDP इंटू 100। ये सिर्फ एक थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है जो आप ऐसी इसको याद रख लेना, ठीक है दोस्तों। सो ये हमारा कॉन्सेप्ट था। इसके बाद अगला कॉन्सेप्ट आता है, वो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, that is GDP and welfare. क्या मतलब है ये जीडीपी एंड वेलफेयर, क्या कॉन्सेप्ट है ये? कॉन्सेप्ट ये है कि जीडीपी और वेलफेयर में क्या डिफरेंस होता है और वो डिफरेंस क्यों होता है, कौन सा ज्यादा अच्छा होता है। देखो मैं आपको ना एक ओवरऑल चीज बताऊं, वेलफेयर का मतलब होता है कि सोसाइटी में उससे कितना फायदा पहुंच रहा है और कितना नुकसान होता है, that is called welfare. और जीडीपी का मतलब होता है एक साल के अंदर आपने कितने number of unit goods produce किए।
ध्यान से सुनो, जीडीपी का मतलब होता है एक साल के अंदर हमने कितने यूनिट ऑफ गुड्स प्रोड्यूस किए हैं, और वेलफेयर का मतलब होता है कि हमने उससे कितना फायदा अर्न किया है, कितना फायदा कमाया है। फायदा मॉनेटरी टर्म में नहीं, सोशल वेलफेयर टर्म में, ठीक है। जिसका सबसे पहला पॉइंट है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ जीडीपी। अभी हम टॉपिक क्या पढ़ रहे हैं, तो टॉपिक हमारा ये है कि जीडीपी के लिए कौन सा इंडिकेटर अच्छा है, जीडीपी अच्छा है या वेलफेयर अच्छा है, ठीक है। तो अब मेरी बातों को ध्यान से सुनना। मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाह रहा हूँ। वो क्वेश्चन ये है कि मान लो 2021 के बजट में, मान लो 2021 के बजट में, अब मैं इसको यहीं लिख दूं क्या, मुझे लगता है यहीं यहाँ बता देता हूँ, ठीक है। मैंने आपसे बोला कि 2020 में, चलो 2020 में जो हमारा बजट आया, उस बजट में क्या आया कि हम एजुकेशन सेक्टर पर पैसा खर्च करेंगे, ठीक है, एजुकेशन सेक्टर पे करेंगे, हम फार्मिंग सेक्टर पे करेंगे, फार्मर्स के लिए करेंगे, और हम टेक्नोलॉजीज पर करेंगे, राइट, इन इन चीज़ों पर खर्चा करेंगे। तो हमने देखा 2020 के अंदर एजुकेशन के लिए हमने जो बजट बनाया that was 100 crore, farmers के लिए हमने बजट बनाया 110 करोड़, और टेक्नोलॉजी के लिए हमने बजट बनाया 190 करोड़ का। तो बताओ 2020 में हमारी जीडीपी कितनी आ गई? ओवरऑल इन सबको जोड़ दो तो हमें पता लगा कि ओवरऑल जोड़ने के बाद हमारी जो फिगर आई है that is 400 crore. तो हमें लगा भैया देखो इस बार तो हमारी जो जीडीपी है वो कितनी आई है, 400 करोड़ आई, बहुत अच्छी चीज़ है। चलो अब हम बात करते हैं 2021 की। 2021 में क्या हुआ, हम लोगों ने एजुकेशन सेक्टर पे ध्यान ज़्यादा देना स्टार्ट किया। हमने एजुकेशन सेक्टर के लिए जो बजट है वो बढ़ा दिया, लेकिन फार्मर्स के लिए बजट हमने कम कर दिया, 20 करोड़ कर दिया। और टेक्नोलॉजी के लिए भी हमने बजट बढ़ा दिया, टेक्नोलॉजी के लिए हमने अराउंड बजट बढ़ाया 380 करोड़ का, 380 करोड़ का। अब आप मुझे बता सकते हो जीडीपी 2021 में कितनी आएगी? आप खुद देखो, जीडीपी जो हमारी 2021 में आएगी वो कितनी आ जाएगी, वो आ जाएगी हमारे पास 550, 550 करोड़। अगर आप ओवरऑल देखो तो क्या बोलोगे कि 2021 के अंदर हमारी जीडीपी बढ़ गई है, इसका मतलब 2021 हमारा बहुत अच्छा जाने वाला है, 2021 में हमारे यहाँ पर ज़्यादा चीज़ें प्रोड्यूस की गई होंगी। लेकिन हकीकत देखो तो क्या हुआ, जीडीपी ने एक चीज़ गलत की। जीडीपी ने एक चीज़ गलत क्या की, वो ये गलत की कि एक सेक्टर को तो उसने बढ़ा दिया, एजुकेशन सेक्टर को बढ़ा दिया, उसने टेक्नोलॉजिकल सेक्टर को बढ़ा दिया, लेकिन फार्मिंग सेक्टर को उसने क्या कर दिया, घटा दिया, यानी इंडिविजुअल सेक्टर को उसने डाउन कर दिया। तो इससे जीडीपी से हम ये पता नहीं लगा सकते हैं कि हर सेक्टर क्या इक्वली इंक्रीज हुआ है या नहीं हुआ है। वैसे ओवरऑल जीडीपी तो देखो इंक्रीज हुआ है, लेकिन इंडिविजुअल सेक्टर में पता लगा तो एक सेक्टर ऐसा निकला जो इंक्रीज नहीं हो पाया। इसीलिए कहा जाता है जीडीपी और वेलफेयर दोनों अलग अलग एस्पेक्ट है। It doesn't mean कि जीडीपी बढ़ेगा तो वेलफेयर भी बढ़ेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। आपके सामने एग्जाम्पल है, जीडीपी बढ़ा लेकिन क्या वेलफेयर बढ़ा? नहीं बढ़ा। फार्मिंग सेक्टर को तो एक्सप्लॉयटेशन हुआ, उसको तो दिक्कतें आ गई। तो this concept is called distribution of GDP. हमेशा जीडीपी का डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल रेट से होना चाहिए इंडिविजुअल बेस पर, फिर ओवरऑल तो अपने आप बढ़ ही जाएगा। इसीलिए कहा जाता है जीडीपी और वेलफेयर क्या होता है, अलग अलग होते हैं।
Number 2, change in price. Change in price का मतलब क्या है? चेंज इन प्राइस का मतलब ये है, मैं बात करता हूं सन 2020 की। 2020 के अंदर हमने क्या किया, 2020 के अंदर हमने क्या किया, हमने 1 लाख यूनिट बनाए, लेकिन उस टाइम जो कीमत थी वो 5 रुपए थी, तो हमारा जीडीपी कितना आया? 5 लाख रुपए। कितना आया? 5 लाख रुपए। लेकिन 2021 में हमारे पास अभी भी 1 लाख यूनिट बन रहे हैं, लेकिन प्राइस महंगाई की वजह से जो 5 रुपए की चीज़ है वो कितने की मिलने लगी? 7 लाख की, और हमारा जीडीपी कितना आया? 7 लाख रुपए। अगर हम देखें तो हमें ऐसा फील हो रहा है कि जो हमारा जीडीपी है वो पहले से ज़्यादा बेटर है, और हकीकत भी ये पहले से ज़्यादा बेटर है, लेकिन ओवरऑल देखोगे तो बेटर नजर आएगा, इंडिविजुअली देखो तो पता लगेगा कि जीडीपी बढ़ने का रीजन प्राइस के बढ़ना था, इन्फ्लेशन के बढ़ने की वजह से जीडीपी बढ़ा, जो एक सही मेजरमेंट नहीं है। ये हमारे वेलफेयर के अगेंस्ट है। वेलफेयर बोलता है आप अपना प्रोडक्शन बढ़ाओ ना, प्रोडक्शन आप बढ़ानी है, प्रोडक्शन कांस्टेंट है, आप प्राइस बढ़ा बढ़ा के जीडीपी बढ़ा रहे हो, ये कोई सही तरीका है? नहीं। तो चेंज इन प्राइस बताता है जीडीपी अलग चीज होती है, वेलफेयर अलग चीज होता है, right. Now non monetary exchanges. Non monetary exchanges का मतलब क्या होता है? जैसे कि मैं बात करता हूँ, घर में आपकी मम्मी जो है, जो हाउस वाइफ्स हैं, वो क्या करती हैं, वो ध्यान से सुनना। आपके घर में जो आपकी मम्मी है, ठीक है, मॉम ने आपके लिए कोई भी खाना बनाया, मान लो डिनर बनाया, वो डिनर इतना टेस्टी बनाती हैं, लेकिन उसके अगेंस्ट उन्हें पैसे नहीं मिलते हैं, उसके अगेंस्ट उन्हें पैसे नहीं मिलते हैं। इवन वो डिनर अच्छा अच्छा बना बना के सोसाइटीज़ के अलग अलग लोगों को डिस्ट्रीब्यूट करती हैं, वो जो गरीब बच्चे होते हैं उनको भी खाना देती हैं। क्या गरीब बच्चों को खाना देने से पैसा आया? नहीं, क्योंकि गरीब बच्चों को खाना तो हमने फ्री में दिया, पैसा तो नहीं आया, लेकिन इससे सोसाइटी में क्या हुआ? अब बताओ सोसाइटी में क्या हुआ? वेलफेयर हुआ, वेलफेयर हुआ, लेकिन पैसा नहीं आया। जीडीपी बढ़ा क्या? नहीं बढ़ा। अब बताओ मॉम ने जो डिनर बनाया वो क्या हुआ? वो गरीब बच्चों को दिया, जो पुअर चिल्ड्रंस हैं उनको फ्री फंड में दिया, पुअर चाइल्ड को वो खाना फ्री में दिया गया। तो क्या इससे जीडीपी बढ़ा? नहीं, जीडीपी नहीं बढ़ा। लेकिन अगर वो चीज हम बेचते किसी को तो उससे हमारा जीडीपी क्या हो जाता? बढ़ जाता। अगर हम किसी को बेचते तो कौन खरीदता? रिच पीपल्स खरीद पाते, जो उनको अफोर्ड कर पाते वही लोग खरीद पाते। इसका मतलब है अगर हम वेलफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो वेलफेयर किस में हो रहा है? जिसमें जीडीपी नहीं बढ़ रहा, और जीडीपी किसमें बढ़ रहा है? जिसमें वेलफेयर नहीं हो रहा। इसका मतलब वेलफेयर और जीडीपी दोनों ही डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं, वेलफेयर और जीडीपी दोनों ही डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं। मतलब जीडीपी बोलता है कि आप चीजों को बेचोगे तो जीडीपी बढ़ेगा, लेकिन आप समाज सेवा करोगे तो जीडीपी नहीं बढ़ेगा। इसीलिए कहा जाता है जीडीपी अलग चीज है और वेलफेयर अलग चीज है। जीडीपी का बढ़ना कभी इंडिकेट नहीं करता कि समाज सेवा हो रही है, और जीडीपी का घटना ये कभी नहीं बताता कि समाज सेवा खत्म हो गई, याद रखना, ठीक है। अब बात करते हैं एक्सटर्नलिटीज की। एक्सटर्नलिटीज में क्या चीजें आती है वो सुनो। एक्सटर्नलिटीज के अंदर आती हैं वो सेगमेंट्स जिन पर हम ध्यान नहीं देते हैं। जैसे कि हमारे पास एक इंडस्ट्री है, उस इंडस्ट्री ने क्या किया, प्लास्टिक बनानी स्टार्ट की।
2020 में उस इंडस्ट्री ने 1 लाख यूनिट बनाए, लेकिन उस 1 लाख यूनिट को बनाने के लिए उसने जो पॉल्यूशन किया वो बहुत ज़्यादा किया, एयर पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा किया, ठीक है। 2021 के अंदर क्या हुआ, उसने अपने नंबर ऑफ यूनिट प्रोडक्शन को कम कर दिया, जिससे पॉल्यूशन लेवल क्या हो गया इकोनॉमी के अंदर कम हो गया। देखा जाए तो जीडीपी किसमें बढ़ा होगा, जीडीपी 2020 के अंदर बढ़ा होगा, इस जगह जीडीपी हमारा क्या हुआ होगा, बढ़ा होगा, और 2021 के अंदर हमारा जीडीपी क्या हो गया होगा, कम हो गया होगा। तो आप खुद सोचकर बताओ, जिस जगह जीडीपी बढ़ा उस जगह हमने पोल्यूशन पर ध्यान नहीं दिया ना, तो क्या ये सोसाइटी के लिए अच्छी बात है? नहीं। इसीलिए आता है जीडीपी का बढ़ना ये नहीं बताता कि सोसाइटी में वेलफेयर भी हो रहा है, क्योंकि आप देखो जीडीपी के बढ़ने से वेलफेयर तो हो ही नहीं रहा है, जबकि जीडीपी कम होने की वजह से वेलफेयर हो रहा है, क्योंकि जीडीपी कम हुई है, प्रोडक्शन कम होने की वजह से, प्रोडक्शन कम होने की वजह से पॉल्यूशन कम हुआ है। ये कहलाता है एक्सटर्नलिटीज। क्या कहलाता है? एक्सटर्नलिटीज कहलाता है, ठीक है। तो एक्सटर्नलिटीज हमें ये बताता है कि जो वेलफेयर है वो एक अलग कॉन्सेप्ट है और जीडीपी अलग कॉन्सेप्ट है। जीडीपी का बढ़ना हमेशा ये नहीं बताता कि वेलफेयर हो रहा है, ठीक है। अगला पॉइंट हमारा, ध्यान देना, अगले पॉइंट के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं अपने पास rate of population growth. Rate of population growth में हम क्या पढ़ने वाले हैं कि देखो, हमने देखा कि हमारी जो पॉपुलेशन पहले 100 करोड़ थी वो 100 करोड़ से बढ़कर 135 करोड़ हो गई है, ठीक है। यानी पॉपुलेशन कितनी बढ़ी, 35 करोड़ पीपल से बढ़ गए। लेकिन हमारा प्रोडक्शन जो पहले 1 टन होता था, 1 टन होता था, वो सिर्फ 1 टन बढ़ा, मतलब हमारा प्रोडक्शन थोड़ा बढ़ पाया और पॉपुलेशन उसके कंपैरिजन ज्यादा बढ़ गई है। तो इससे क्या हुआ, सोसाइटी के अंदर वेलफेयर तो हुआ पॉपुलेशन बढ़ने से, लेकिन जीडीपी क्या हो गई, कम हो गई। या जीडीपी तो बढ़ गई लेकिन सोसाइटी में वेलफेयर कम हो गए। बोलो बात नहीं समझे। तो कंक्लूजन क्या निकला, कंक्लूजन हमारा ये निकला कि finally it can be concluded that GDP may not be taken satisfactory measurement of economic welfare. ऐसा नहीं बोल सकते कि कभी भी हमारा जो जीडीपी है वो बढ़ेगा, ऐसा नहीं बोल सकते कि जो हमारा जीडीपी है वो बढ़ेगा तो वो हमेशा और हमेशा, वो हमेशा और हमेशा इंडिकेट करेगा कि हमारी इकोनॉमी के अंदर इकोनॉमिक वेलफेयर भी बढ़ा है, इकोनॉमिक वेलफेयर भी बढ़ा है, ऐसा वो इंडिकेट नहीं करेगा। और आप लोग भी समझ लो ध्यान से कि अगर सोसाइटी का जीडीपी बढ़ता है तो it doesn't mean कि इकोनॉमी का वेलफेयर भी बढ़ा है, it doesn't mean कि इकोनॉमी का वेलफेयर भी बढ़ा है, ऐसा नहीं होता, क्योंकि जीडीपी का बढ़ना ये नहीं बताता कि इकोनॉमी भी वेलफेयर में हुई है, ठीक है। यही बात लिखी हुई है यहाँ पे। अब बात करते हैं Green GDP क्या होता है। दोस्तों Green GDP का मतलब होता है कि ये बताओ आपने बिना एनवायरनमेंट को अफेक्ट किए हुए कितना प्रोडक्शन किया, कितना प्रोडक्शन किया, that is called green GDP. जैसे एग्जांपल के तौर पे मैंने इस साल 1 लाख यूनिट प्रोड्यूस किए, लेकिन उस 1 लाख यूनिट को प्रोड्यूस करने के वजह से 10,000 रुपयों का मैंने एयर पोल्यूशन पे नुकसान कर दिया, तो इसका मतलब सिर्फ 90,000 यूनिट्स जो है वो मेरे क्या कहलाएंगे, ग्रीन जीएनपी कहलाएंगे, ग्रीन जीएनपी। बोलो समझ आया आप लोगों को? तो ग्रीन जीएनपी का कंसेप्ट क्या होता है, वो National income जो हमने बिना एनवायरनमेंट को अफेक्ट, बिना एनवायरनमेंट को पॉल्यूटेड किए हुए प्रोड्यूस किया हुआ है, ठीक है, that is called green GNP.
अब एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और है कि अगर हमारा जो जीडीपी है वो बढ़ता है, अगर हमारा जीडीपी बढ़ता है तो इससे हमारा एम्प्लॉयमेंट लेवल बढ़ता है, क्योंकि जीडीपी बढ़ने का मतलब है जो सर्कुलेशन ऑफ मनी है वो भी क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, जिसकी वजह से लोगों के पास एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा हो रहा है। एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा हो रहा है तो इसका मतलब लोगों के पास पैसा ज़्यादा आ रहा है, पैसा ज़्यादा आ रहा है मतलब लोग डिमांड ज़्यादा करेंगे, लोग डिमांड ज़्यादा करेंगे तो जो लोग प्रोडक्शन सेक्टर में उनकी इनकम का लेवल बढ़ेगा, और इनकम का लेवल बढ़ेगा तो वो इन्वेस्टमेंट पहले से भी ज़्यादा करेंगे, और पहले से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे तो उनका इन्वेस्टमेंट लेवल और ज़्यादा इंप्रूव करेगा, और फिर इकोनॉमी की जो Real GDP है वो क्या होगी, इंप्रूव होगी। ये एक साइकिल, एक चैन बन गई। ये जो साइकिल है वो घूमती रहती है इकोनॉमी के अंदर। ये साइकिल जो है वो इकोनॉमी के अंदर क्या होती रहती है, सर्कुलेट होती रहती है। तो दोस्तों ये कंसेप्ट था जीडीपी का। तो I hope कि आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा। अगर कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में डाउट लिखो, मैं उसका 24 आवर के अंदर रिप्लाई दूंगा। अगर आपका कोई डाउट ऐसा है कि आप मुझसे पर्सनली पूछना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपने फेसबुक आईडी का और इंस्टाग्राम आईडी का लिंक दिया, आप मुझे वहां से फॉलो करो और टाइम टू टाइम अपडेट भी लेते रहो और डायरेक्टली मुझसे डाउट भी पूछते रहो। और अगर दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करना। शेयर करने के साथ साथ आप वीडियो को सब्सक्राइब कर लो, सब्सक्राइब के साथ साथ आप वीडियो के बेल आइकॉन को प्रेस कर लो, क्योंकि बेल आइकॉन को प्रेस करने से जितने भी नोटिफिकेशन है वो आप तक पहले पहुंचेंगी। कोई भी लेटेस्ट वीडियो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वो मैं जब भी बनाऊंगा तो वो आप तक पहुंच जाएगी ईजिली। सो गाइज आज की वीडियो लेक्चर के लिए इतना ही, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए पीस आउट।